नमस्कार, आप देख रहे हैं news for nation और मैं हूं शुभी आपके साथ। सनातन धर्म में भगवान कृष्ण का जन्मोत्सव बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है। इनका जन्म भाद्रपद मास की अष्टमी को रोहिणी नक्षत्र में हुआ था। इस दिन सभी कृष्ण भक्त दुनिया भर में कान्हा की आराधना करते हैं, उनकी भक्ति में लीन हो जाते हैं। इस वर्ष भी ये जो जन्माष्टमी का उत्सव है वो कल और बारह अगस्त को मनाया जाएगा। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस पूजा को किस तरीके से करना है और किन बातों का ख्याल रखना है? कई बार ऐसा होता है कि आप भगवान की भक्ति में कोई कसर नहीं छोड़ते हैं, लेकिन फिर भी आपको ऐसा लगता है कि भगवान आपकी भक्ति को नहीं सुन रहा, आपकी आराधना को नहीं सुन रहा। हो सकता है कि आपकी पूजा में कोई भूल चूक हो गई हो। तो आज हम आपको ये बताएंगे कि किन उपायों को करके और कौन-कौन सी चीज़ों का आपको पूजा के दौरान ख्याल रखना चाहिए ताकि भगवान की जो भक्ति है, जो आराधना है, वो अच्छी तरीके से पूरी हो पाए। सबसे पहले जन्माष्टमी पर भूल कर भी तुलसी के पत्तों को नहीं तोड़ना चाहिए। तुलसी भगवान विष्णु को अत्यंत प्रिय है। कहते हैं माता तुलसी विष्णु जी से विवाह करना चाहती थी। विष्णु जी को पति के रूप में प्राप्त करने के लिए तुलसी जी ने कठोर तपस्या भी की थी। हालांकि तुलसी के पत्ते विष्णु जी की पूजा में चढ़ाए जाते हैं, इसलिए आप एक दिन पहले ही तुलसी का पत्ता तोड़कर रख सकते हैं। दूसरी बात यह है कि भगवान कृष्ण के लिए उनके सभी भक्त एक समान हैं, चाहे वो अमीर हो या फिर गरीब। सुदामा जो उनके सबसे करीबी दोस्तों में से एक थे, वो बहुत ही गरीब थे, किंतु फिर भी वह श्री कृष्ण को बहुत प्रिय थे। इसलिए किसी भी गरीब का अपमान आप ना करें, क्योंकि कृष्ण भगवान इससे नाराज हो सकते हैं। गरीबों का अपमान करने से केवल श्री कृष्ण ही नहीं बल्कि शनि देव भी क्रोधित होते हैं। साथ ही साथ ये भी बताते चले कि जन्माष्टमी पर पेड़ों को काटना भी बहुत अशुभ माना गया है। इस दिन हमें उतने पेड़ लगाने चाहिए जितने हमारे परिवार के सदस्य हैं। इससे घर और परिवार में सुख और शांति बनी रहती है, साथ ही बहुत सारी खुशियां भी आती है। महाभारत के आठवें अध्याय में श्री कृष्ण ने स्वयं कहा है, वो हर चीज में वास करते हैं और हर चीज उनमें वास करती है। इसलिए जन्माष्टमी पर हमें किसी को भी नुकसान पहुंचाने के बारे में सोचना भी नहीं चाहिए। इस दिन मांसाहारी भोजन खाना वर्जित माना गया है। पूरे चतुर्मास के दौरान मांस मछली का सेवन नहीं करना चाहिए। चतुर्मास पूरे चार माह का होता है। यह समय भगवान विष्णु की निद्रा का समय होता है और उनकी अनुपस्थिति में भगवान शिव उनकी सभी जिम्मेदारियां उठाते हैं। जन्माष्टमी पर शराब का भी सेवन नहीं करना चाहिए। साथ ही साथ इस दिन गायों का अपमान तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि गाय भगवान श्री कृष्ण को बहुत प्रिय थी। ऐसी मान्यता है कि जो भी गाय की पूजा करता है उसे श्री कृष्ण का आशीर्वाद जरूर प्राप्त होता है। वहीं दूसरी ओर गायों का अपमान करने वाले को कृष्ण कभी भी माफ नहीं करते। जन्माष्टमी पर गौशाले में दान करना चाहिए। इसके अलावा किसी भी घायल गाय की सेवा कर उसे भोजन कराने से भी श्री कृष्ण प्रसन्न होते हैं। तो ये थी कुछ खास पांच बातें जिनका आपको पूजा के दौरान कृष्ण जन्माष्टमी के दिन खास ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि अगर आप पूरे दिल से भी पूजा कर रहे हो, अगर आपसे कुछ भूल चूक हो रही हो तो भगवान आपकी भक्ति ना सुन पाए। इसलिए आप पूजा के दौरान इन बातों का ज़रूर ख्याल रखें। फिलहाल के लिए इतना ही। कृष्ण जन्माष्टमी की News4Nation की तरफ से आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। नमस्कार।